क्या वाकई Bigg Boss 16 सुपरहिट हो गया है और इसकी TRP बहुत अच्छी जा रही है? क्या यही रीज़न है जिसकी वजह से इसका एक्सटेंशन हुआ है? आइए जानते हैं मेरे साथ यानी एडमा के साथ ओनली ऑन Telly Khazana. तो बिग बॉस की TRP रेट निकली है, उससे पहले जो नाम है और उसके बाद जो नाम है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे नंबर वन पे Anupama चल रहा है, नंबर टू में gumhaikisikepyarmein चल रहा है, इमली जो कि सुम्बुल का शो था जिसकी वजह से सुम्बुल बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा हो गई, घर घर पे जानने जानने लगे लोग इनको, और साथ ही में इनको इनकी फ़ैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है और इनको भर भर के वोट मिल रहे हैं। Faltu एक ये, और बिग बॉस की जो रेटिंग चल रही है, जो TRP रेट है, वो सिक्स नंबर पे लाई कर रहा है और 2.2 TRP रेट चल रहा है। अब इसके कारण क्या हो सकते हैं? क्या इनके अद्भुत कैरेक्टर्स हैं या फिर साथ ही में इस बार बिग बॉस खुद भी इस गेम में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं? इससे पहले जितने भी तेरह सीजन्स, जितने भी पंद्रह सीजन्स हुए हैं, उसमें कहीं भी ऐसा देखने को नहीं मिला कि बिग बॉस किसी भी कंटेस्टेंट से इतनी फॉर्मली जो बात करते थे वो बिल्कुल इनफॉर्मल हो चुका है और बिग बॉस आराम से बातचीत करते हैं, सवालों के जवाब भी दे देते हैं, टोक पोक भी देते हैं, इससे पहले इतना नहीं टोकते थे, और ख़ुद भी गेम में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। कन्फेशन रूम में बुला के लोगों का माइंड इतनी अच्छी तरीके से वो चेंज कर देते हैं कि उनका गेम खेलने का तरीका ही बदल जाता है। साथ ही में फेक लव स्टोरी, इस बार जिस तरीके की फेक लव स्टोरी हम लोगों ने एनकाउंटर की है, इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि हमने इस तरीके की कोई फेक लव स्टोरी देखी हो। और फेक लव स्टोरी की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियस है शालीन और टीना की बात हो रही है। इससे पहले ये दो कैरेक्टर्स ही हैं बिग बॉस के घर में जिन्होंने सबसे ज़्यादा सौंदर्या और गौतम के रिश्ते पे उंगली उठाई थी, और अब इन्होंने अपने ही कैरेक्टर पे इतना बड़ा तमाशा खड़ा कर दिया जहाँ पे कोई भी गेस्ट आता है तो इनकी love story, sorry fake love story के बारे में बातचीत कर रहा होता है। साथ ही में मंडली, इतनी बड़ी मंडली स्टार्टिंग से लेके एंड तक कभी नहीं रही है, किसी भी बिग बॉस के शो में ऐसी मंडली नहीं नज़र आई है जिनका एकजुट इतना साथ हो। जैसे मंडली अगर मैं बात कर रही हूँ तो मैं उसमें निमृत को अभी इंक्लूड नहीं कर रही हूँ क्योंकि जो मेन मंडली थी वो थी साजिद खान की, अब्दू की, शिव की और एमसी स्टैन की, और ये चार लोग स्टार्टिंग से लेके एंड तक हमेशा साथ ही रहे हैं। इस मंडली में लोगों का एड ऑन हुआ है लेकिन कभी मंडली टूटी नहीं है। इसके अलावा बात करते हैं अर्चना की। अर्चना जैसा कैरेक्टर अभी तक हमने देखने को नहीं मिला। अर्चना बहुत ही फ्रिक्वेंटली कुछ ऐसा एंटरटेनमेंट देती हैं जो लोगों को बहुत अच्छा लगता है, जिस तरीके से वो बातचीत करती हैं। हालांकि कभी-कभी वो अपनी हदों की सीमा पार कर जाती हैं और ऊटपटांग बातें बोल देती हैं, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी खरी खोटी सुनाई जाती है हर वीकेंड के बार पे। But to be very honest, Archana का जो बिहेवियर है उसकी वजह से हर जो ऑडियंस है जो बिग बॉस देख रही है वो एंटरटेनमेंट के पूरे लुत्फ उठाता है। इसके अलावा शालीन जी, ऐसी एक्टिंग वाला कैरेक्टर हमने आज तक नहीं देखा जो शो के स्टार्ट से लेके एंड तक जिसका समझ ही नहीं आया कि वो एक्टिंग कर रहा है, रियल पर्सनालिटी है या क्या है। तो यही रीजंस हैं जिसकी वजह से बिग बॉस इस बार TRP में बहुत ही अच्छा दे रहा है लोगों को लोगों को खूब एंटरटेनमेंट दे रहा है, एक्सटेंशन हो गया। इसी तरीके की खबरें लेके मैं आपके पास आती रहूँगी। और अगर अभी तक आपने Telly Khazana को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत करिए। Thank you.